नहीं जाएँगे कि किसी पर भी नहीं?
नहीं नहीं भाई किसी आपको पता नहीं कल भी तो मेरा नौ दस बजे रात तक बुक था मामला। और मैं वहीं से लौट गया ऐलान करके कि मैं किसी चैनल पर नहीं जाऊंगा और मैंने ऐलान लाइव में किया है। कान वही तो पकड़ा था मैं खड़े होकर।
अच्छा मतलब आप मैं सोच रहा था कि आप सिर्फ उस उसी चैनल के बारे में बात करें आप सारी मीडिया के
मैं नहीं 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 नहीं। मैं मैंने सारी उसी दिन ऐसे मैंने कहा इंडिया टीवी में कान पकड़ के मैं किसी भी चैनल में डिबेट में नहीं जाऊंगा। मुझे धीरे धीरे ये बात समझ में आ गई है। और मुस्लिम स्कॉलर भी नहीं है ये भी स्क्रिप्टेड है।
ये जज ये जज नहीं है। ये जज नहीं है।
दस बार मैंने कैमरे पर कहा स्कॉलर नहीं लिखिए सारे चैनल वाले लिख रहे हैं।
ये जज नहीं है।
और ये लीजिए चैनल पर सुनिए ये लीजिए ये लीजिए आज नई बात उठा और बैठी।
अरे तो ना आप ना आप स्कॉलर हैं। लीजिए।
किसी कीमत पर किसी डिबेट में ये बात अब हम लोगों को रेडिकलाइज जबरन आप लोग कर रहे हैं।
हाँ।
हम ये कहते हैं ना कि पैसे लेते हैं चले जाते हैं ये लोगों के इस आरोप में दम तब दिखता है जब गाली सुन के भी वो बंदा फिर वही टीवी पर हाजिर होता है। ये अनेकों एंकर हैं और इसमें कंपटीशन है कौन कितना जहर उगल सकता कौन कितना घेर सकता है इस्लाम को।
जहर उगल सकता
अरे भाई मज़हब यहाँ सिख भी है ईसाई भी है बौद्ध भी है पारसी भी है जैन भी है तुम हाथ धो के इस्लाम के ही पीछे क्यों पड़ गए हो? इस्लाम और मुसलमान को देश के लिए समाज के लिए ख़तरा बताने का पूरा एक सेटअप इन्होंने तैयार किया और उसी का अध्ययन करते हैं उसी का मुताला करते हैं। क्या शर्मा के समर्थन में जो रैलियां निकली देश के कई शहरों से बाज़ाब्ता वीडियो आ रहा है मुल, मुल्ले काटे जाएंगे राम राम चिल्लाएंगे मुल्ले भारत छोड़ो एक ही स्थान कब्रिस्तान पाकिस्तान माने और हमारे नबी की शान में दोबारा फिर गुस्ताखियाँ ये सारी सारे वीडियोज़ आ रहे हैं।
हाँ। हाँ नहीं चलाया हाँ। हाँ।
फिर सुप्रीम कोर्ट को जिहादी कहना तो इस पर कोई डिबेट आप नहीं करते हैं।
हाँ। नहीं।
मंत्र पर बड़े टेढ़े मेरे सवाल करते थे आज की बात नहीं।
हाँ। बिल्कुल सही बात।
लगभग आठ नौ वर्षों से आप जब कई दूसरे चैनल में थे तब भी आपके तीखे सवालों को भी मैं झेलता था मैं तो कभी विचलित नहीं हुआ। आपको पूरा अख्तियार है आप सवाल पूछिए क्यों? ये कहते हैं ना कि पैसे लेते हैं चले जाते हैं ये लोगों के इस आरोप में दम तब दिखता है जब गाली सुन के भी वो बंदा फिर वही टीवी पर हाजिर होता है। आज 22 कॉल आए हैं रात के 9 बजे उस पैनलिस्ट ने माफ़ी मांगी है।
अच्छा।
जी जिस जो पैनलिस्ट था कि मेरी वजह से आपने ऐसा फैसला ले लिया आप फैसला बदलिए और आपका रहना ज़रूरी है। आठ एंकरों के फ़ोन आए हैं ये कहा जा गया है कि आप अपने फैसले पर नहीं भाई मैंने कहा कि मैंने मेरा जो फैसला होता है वो अटल होता है।
जाएँगे।
मैंने कह दिया इस तरह के किसी भी डिबेट में मैं नहीं जाऊंगा जहां आपने प्लान बना रखा है।
वहीं नहीं जाएँगे कि किसी पर भी नहीं?
नहीं नहीं भाई किसी आपको पता नहीं कल भी तो मेरा नौ दस बजे रात तक बुक था मामला और मैं वहीं से लौट गया ऐलान करके कि मैं किसी चैनल पर नहीं जाऊंगा और मैंने ऐलान लाइव में किया है। कान वही तो पकड़ा था मैं खड़े होकर।
अच्छा मतलब आप मैं सोच रहा था कि आप सिर्फ उस उसी चैनल के बारे में बात करें आप सारी मीडिया के
मैं नहीं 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 नहीं। मैं मैंने सारी उसी दिन ऐसे मैंने कहा इंडिया टीवी में कान पकड़ के मैं किसी भी चैनल में डिबेट में नहीं जाऊंगा। मुझे धीरे धीरे ये बात समझ में आ गई है कि मेरी बात आवाम तक जाए ये मेरी ख्वाहिश है। ठीक है मेरे मन में यह है कि मेरी बात आवाम तक जाए और आपके मन में कुछ और खिचड़ी पकड़ा है। आप सोच रहे हैं इनका भी चेहरा उसी तरह से हम धूमिल कर दें जैसा कि कई पैनलिस्टों को आपने माँ बहन भी किया है, कई पैनलिस्टों को आपने कटघरे में ला दिया समाज के सामने भी। मैं वो चेहरा नहीं हूँ, मैं आवाम के बीच का चेहरा हूँ। मैं, मेरी सलाहियत, मेरी हैसियत जो भी है, लेकिन आवाम के बीच है, ठीक है। मैं पब्लिक में बैठता हूँ, मैं मुस्तकिल लोगों से डिबेट करता हूँ, मुस्तकिल लोगों के घर खाता पीता हूँ, मुस्तकिल लोगों से मीटिंगें करता हूँ, मुल्क के हालात कैसे बेहतर होंगे उस पर मैं मशवरे करता हूँ और उसके लिए प्लान को फिर आगे बढ़ाता हूँ। तो सवाल ये पैदा होता है कि मैं तो ये चीज़ बर्दाश्त नहीं कर सकता। मुझे महफिल में भी कोई देखता है, वो कहता है तो वो ये बात ज़रूर कहता कि ये भी जाते हैं टीवी में, लेकिन साथ में एडिशनल वर्ड कहता कि आप बोलते अच्छा हैं, आप फाइट सही करते हैं, आप जवाब सही देते हैं। मुझे तसल्ली होती है कि कम से कम जब तक मैं गया, जब तक गया पास्ट हो गया, जाना नहीं है, जब तक मैं गया तो कम से कम मैंने एक सही संदेश देने का काम किया और उसमें मैं सफल रहा। तो जो सवाल आपने किया है लिख कर ले जाइए। फ़िलहाल एंकरों के स्थिति में कोई बदलाव नहीं होने वाला है। एंकर अपने काम में लगे रहेंगे, चाहे उन पर मुकदमा कर दो, चाहे उनकी गिरफ्तारी कर लो आप। इससे पहले तीन चार मुकदमे हो चुके हैं, आपको पता होगा। एक एंकर ने ख्वाजा गरीब नवाज़ की शान में गुस्ताखी की थी, बाद में उसने सॉरी कह दिया।
हम्म।
फिर अ, अमन चोपड़ा का तो आपको पता ही है, जी से फिर अभी एटीन में आ गया। तो ऐसे अनेकों एंकर हैं और इसमें कंपटीशन है, कौन कितना जहर उगल सकता, कौन कितना घेर सकता है इस्लाम को।
जहर उगल सकता है।
अरे भाई, मज़हब यहाँ सिख भी है, ईसाई भी है, बौद्ध भी है, पारसी भी है, जैन भी है, तुम हाथ धो के इस्लाम के ही पीछे क्यों पड़ गए हो? इस्लाम और मुसलमान को देश के लिए, समाज के लिए ख़तरा बताने का पूरा एक सेटअप इन्होंने तैयार किया और उसी का अध्ययन करते हैं, उसी का मुताला करते हैं कि हमें इस्लाम और मुसलमान दो चीज़ों को खाली बताना है कि विलेन है ये और ये ख़तरा है, ये समाज के लिए ख़तरा, मुल्क के लिए ख़तरा। उनको कभी यह औकात नहीं होती है कि वो मुसलमानों की उन कुर्बानियों का भी जिक्र कर दे जो इस मुल्क की आज़ादी के लिए है, उन कुर्बानियों का जिक्र कर दे जिस जो इस मुल्क के निर्माण के लिए है, इस मुल्क के बुनियादी ढांचे को मजबूत करने के लिए, इस मुल्क के तरक्की और इस मुल्क के सरबुलंदी के लिए जो कुर्बानियाँ पेश की गई, उस पर कभी डिबेट नहीं होगा। डिबेट जब होगा तो उसने वो एक शराबी का वीडियो वायरल हो रहा, लगातार उसी पे अब डिबेट हो रहा।
हाँ।
अब उसको भाजपा ने उस उस वैसा बयान दिलवाया कि किसने दिलवाया, वो कब का खादिम है। हम लोग को तो देखने से शक्ल सूरत से तो कहीं खादिम दिखता ही नहीं है, तो लगता कहीं का बेवरा उठ के आके बोल रहा।
लेकिन एक चीज़ यहाँ पर सरवर जी मैं ऐड करना चाहूँगा, आपने उस वीडियो की बात की, वो वीडियो कंटिन्यू इन चैनलों पर चल रहा है और वो देश में क्या मैसेज दे रहा है ये आप बाखूबी जानते हैं।
मैं कह तो रहा हूँ,
लेकिन वहाँ पर जो उसको कंडेम करने वाला वीडियो उन्हीं खादिम का, सैयद सरवर चिश्ती करके शायद उनका नाम है, वो उसको मना कर रहे हैं कि ये हमारे संस्था से जुड़ा हुआ व्यक्ति नहीं है, इस पर कार्रवाई होनी चाहिए, हमें मतलब नहीं है, तो वो नहीं चलाया जा रहा।
हाँ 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 सर नहीं, अब सुनिए ना, सिर्फ वही नहीं, आप और बात बताता हूँ।
हम्म।
नुपुर शर्मा के समर्थन में जो रैलियां निकली देश के कई शहरों से, बाज़ाब्ता वीडियो आ रहा है, मुल-, मुल्ले काटे जाएंगे, राम राम चिल्लाएंगे, मुल्ले भारत छोड़ो, एक ही स्थान, कब्रिस्तान, पाकिस्तान, माने और हमारे नबी की शान में दोबारा फिर गुस्ताखियाँ, ये सारी सारे वीडियोज़ आ रहे हैं।
हाँ। हाँ, नहीं चलाया वो। हाँ। हाँ।
फिर सुप्रीम कोर्ट को जिहादी कहना, तो इस पर कोई डिबेट आप नहीं करते हैं।
हाँ, कितनी
ये कितनी बड़ी बात है, देश का सबसे बड़ा बड़ी मना अब देख, उससे बड़ा, अब उसके आगे कुछ है क्या आपके पास बताइए?
यहाँ पर बेइज्जती नहीं हो रही है देश की।
है नहीं है ना।
हम्म।
हर आदमी गरीब, मजदूर, निराश, मायूस, उदास जो होता है वो कहाँ जाता? वहीं जाता अपनी फरियाद लेकर।
हम्म।
आप उसको कह रहे हैं जिहादी जज, और कोई नोटिस नहीं ले रहा देश में। अब तक तो सैकड़ों लोगों पर मुकदमे हो जाने चाहिए थे, लेकिन ले कौन नोटिस? जज महोदय को भी पता है कि मीडिया जो है तो हमको घेरे रहेगा। ये एंगल ऐसा बना दिया ना कि किसी की नज़र, वो कौवा कान लेके गया, सब कौवा को तलाशने में लगे रहो, पूरा भारत कौवे को तलाश रहा, कान देख ही नहीं रहा। बात समझ रहे हैं ना? तो ये मसला यहाँ ये है, आ, है बहुत अफसोसनाक माहौल है, लेकिन बहरहाल आ, अपनी महदूद सलाहियतों से जो कुछ भी बन पड़ेगा आप जैसे पत्रकारों की मदद से हम लोग अपनी आवाज़ आवाम तक पहुंचाएंगे।
हम्म।
आवाम से एक गुजारिश आपके चैनल के ज़रिए करेंगे, विशेषकर जो लोग हम लोगों की बातों को अगर समझते हैं उनसे गुजारिश है, सोशल मीडिया तो हमारे हाथ में है और ये कुदरत का एक बहुत बड़ा अतिया है, गिफ्ट है।
हम्म।
आज से 20-25 साल पहले तसव्वुर में नहीं था कि ऐसा भी हो सकता है, हम नहीं रख पाते।
बात ही नहीं रख पाते अपनी, ऐसा कुछ होता।
तो आपको अल्लाह ने ये दिया है, इसको तोहफ़ा मानिए। और कुरान में कहा गया लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वला इन कफ़रतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद। जो नेमत अल्लाह का है, अगर उसका शुक्रिया अदा नहीं करेंगे तो अज़ाब में मुब्तला हो जाएंगे, शदीद अज़ाब में।
हम्म।
तो ये भी मैं मानता हूँ, मेरा मानना, मैं समझता हूँ हमारे उलमा को भी यही कहना चाहिए। बहरहाल बहुत अजीम तोहफ़ा है, इससे बड़ी नेमत क्या होगी कि सात समुंदर पार भी कोई मेरे परिवार का है, वो हमसे बराह रास्त बात कर रहा, देख रहा, मैं खा क्या रहा हूँ, मैं पहन क्या रहा हूँ, मैं किस हाल में हूँ, ये तसव्वुर से परे बात है।
हम्म। हम्म।
तो अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, इसका सकारात्मक इस्तेमाल कीजिए। मुल्क की तरक्की, मुल्क के फलाह बहबूद, भाईचारा, प्यार और मोहब्बत के लिए जो पैगाम लिख सकते हैं वो लिखिए, जो बोल सकते हैं वो बोलिए, और जो सुन सकते हैं वो सुनिए। और वो जो शेयर आप करते हैं ना, खुदा के वास्ते उस तरह के किसी भी मैसेज, मैसेज को लगता हो आपके कलेजे पर, लेकिन आपको ये सोचना कि जिस तरह से मेरे कलेजे पर लगा मेरे भाई के भी कलेजे पर लगेगा, इसलिए रोको, रोक दो, ऐसे मैसेज को शेयर ना करें, अच्छी बातों को शेयर करें जो सर्वधर्म समभाव, सारे में भाईचारा, प्यार मोहब्बत, और इस्लाम ने प्यार मोहब्बत सिखाया है।
हम्म।
आप पर मजहबी जिम्मेदारी भी है कि आप इस काम को आगे बढ़ाएं, ये मैं कह रहा हूँ। और इस पर मैं एक प्रोग्राम भी लगातार, अभी परसों मैं सुल्तानपुरी में किया था, लगातार मैं कर रहा हूँ कि सोशल मीडिया पर हमारे लोग अवेयर हो जाएं।
पर आप क्या वहाँ जाएंगे?
नहीं, वो तो हमने बहिष्कार कर दिया।
नोएडा मीडिया नहीं देखेगी जनता आपको,
नो ना ना भाई, नहीं नहीं भाई, जनता देखने के लिए पहले भी देखती थी, उसके हम मोहताज हैं क्या?
नहीं फिर नहीं, वो नहीं, मतलब नहीं, ये जो आप, वो तो आप देख ही रहे हैं।
अरे नहीं, आप कितने साल से आप दिखा रहे हैं? अरे आ
मैं ये कह रहा हूँ कि वो जनता जो अभी आपको सुन रही है वो, हाँ, ये यही तो मैं पूछ रहा हूँ।
हम्म वो टीवी पर नहीं देखेगी। नहीं, मैं आज एक बात और बता दूं, चूंकि हम लोग का मोमेंट है, आपको पता, आप जंतर मंतर पर बड़े टेढ़े मेरे सवाल करते थे, आज की बात नहीं, लगभग आठ नौ वर्षों से आप जब कई दूसरे चैनल में थे तब भी आपके तीखे सवालों को भी मैं झेलता था, मैं तो कभी विचलित नहीं हुआ।
हम्म, हाँ, हाँ, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही बात है। हम्म, हम्म,
आपको पूरा अख्तियार है, आप सवाल पूछिए, क्योंकि यही तो डेमोक्रेसी है और मेरा कर्तव्य बनता कि मैं जवाब दूं।
सही बात।
अब मैं जवाब से भाग जाऊं ये मुझे बेहतर नहीं लगता, या सवाल करने वालों को गलत कुछ बोल दूं ये भी नहीं। मैं फिर कह रहा हूं कि माने मजहबी मुद्दों पर अगर बहस होगा मैं नहीं जाऊंगा। अगर इस्लाही कोई प्रोग्राम होगा, कभी-कभी टीवी पे चैनल वाले ऑर्गेनाइज करते हैं, या सामाजिक मुद्दे होंगे, चूँकि मेरे पास जिम्मेदारी है, मैं तंजीम चलाता हूँ, हज़ारों लोग जुड़े हैं हमसे, फिर हमारे ऊपर भी लोग हैं, उनकी भी नज़र रहती है, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष भी देखते हैं, तो वहाँ मैं जा सकता हूँ। फिलहाल अभी कोई ऐसा मामला नहीं, लेकिन मैंने मजहबी मुद्दों पर बिल्कुल बायकॉट कर दिया है। इसलिए बायकॉट किया कि मज़हब पर अगर गुफ्तगू करनी तो ठीक है, हिंदू धर्म गुरु बैठे हैं, मुस्लिम धर्म गुरु बैठे हैं, जैन धर्म गुरु बैठे हैं, ईसाई धर्म गुरु बैठे हैं, सिख धर्म गुरु बैठे हैं, और इंटरफेथ डायलॉग का जो एक बेहतर तरीका उस पर कर सकते हैं।
हम्म,
लेकिन आप केवल जिसको भी बैठा रहे हैं प्लान बना के कि इसी को घेरना है और इसी के मज़हब को घेरना, बिल्कुल इस एजेंडे पर मैं ना आगे बढ़ूंगा और मैं अपने लोगों को भी इंशाल्लाह रोकने की कोशिश करूंगा।
वो गलत।
बहुत सारे लेटर लोगों के जारी हुए, लोग नहीं रुके, लेकिन मैं अब निजी प्रयास भी करूंगा कि लोग हमारे इस मुद्दे पर ना जाएं, जाएं टीवी पर, पॉलिटिकल लोग जाएं, सोशल लोग जाएं, सोशल इशू पर जाएं, पॉलिटिकल इशू पर जाएं, कांग्रेस में जाए, उसमें हिंदू मुसलमान की बात नहीं, पार्टी का जाएगा भाई, कोई जिसी जिस दल का है।
हम्म, हाँ, सही बात।
अगर मान लीजिए हमको कांग्रेस प्रवक्ता बना देती है, एक बात बता रहा हूँ, उदाहरण बनाएगी नहीं कभी ना हम बनने जा रहे हैं, <laughs> नहीं एक बात बता रहे, या समाजवादी या आरजेडी, कोई पार्टी आदमी जुड़ता प्रवक्ता, तो वो पार्टी के प्लेटफॉर्म से आप जाइए, कोई टेंशन नहीं है।
इस पे भी बात होने लगेगी। हाँ,
हम जा रहे हैं हम समाज के इससे, लेकिन वहाँ दिखाया जा रहा हमें धर्मगुरु, वहाँ दिखाया जा रहा है इस्लामिक स्कॉलर।
हाँ, धर्म,
अबे इस्लामिक स्कॉलर तू समझ रहा कौन होता है?
सही बात।
मैंने बीसियों बार कहा, लाइव में कहा कि साहब ये क्या आप कर रहे हो, मुस्लिम स्कॉलर, इस्लामी स्कॉलर, इस पद को मैं सुशोभित नहीं करता हूँ, मैं इस लायक नहीं हूँ भाई, मैं छोटा सा एक खादिम हूँ कौम का।
हम्म, हम्म,
ये अलग बात है कि मैं अपनी एनर्जी और क्षमता के अनुसार काम करता हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं तुर्रम खां और बड़े मैं ही हूँ हिंदुस्तान में सबसे बड़ा काबिल, और बिल्कुल नहीं। और जबरन हमको काबिल बनाने की कोशिश करोगे तो हम बनेंगे भी नहीं। जो टीवी वाले प्लान बनाते कि इन्हीं को बना दें हम भारत का सबसे बड़ा विद्वान, भाई बड़ा विद्वान मुझे नहीं बनना, मुझे तो समाज के लिए काम करना है, देश के लिए करना है और न्याय के लिए करना और इंसाफ के लिए करना। तो उसमें हम जहाँ फिट बैठेंगे, हम जितना टाइम उधर देंगे समाज में दे देंगे। बात तो बात तो वही है, चार पाँच घंटा हम उधर बर्बाद करेंगे, बर्बाद ही करना हो जाएगा ना।
सही बात है।
हम समाज में बैठ के अगर गुफ्तगू कर लेंगे तो कुछ मोटिवेट कर देंगे लोगों को, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सभी तो हमसे मिलने वाले हैं, सबको करेंगे काम। ये कोशिश इंशाअल्लाह हम लोग करेंगे और इस पर हम लोग आगे मशवरा भी कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग समाज के बीच जाएँ, काम समाज में अब करना है।
चलिए, बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। तो हाफिज़ गुलाम सरवर थे ये, लगातार टीवी डिबेट का हिस्सा रहते हैं, वहाँ पर जाकर अपनी बात रखते हैं, लेकिन सच्चाई आपके सामने रख रहे थे कि किस तरह से एक एजेंडे के तहत आपको बुलाया जाता है। जब आप आप अपनी बात रखते हो मुखरता से तो आपको किस तरह से कह दिया जाता है कि नहीं साहब, आपके आज जो है मुद्दा जो है आज वो ये है, इसी टॉपिक पे आपको रहना है। इसके अलावा और भी बहुत सारे हथकंडे हैं, जैसे वॉइस को कम कर देना और अपने सेलेक्टिव जो पैनलिस्ट हैं उनको बिठा देना, किसी एक को टारगेट करके मुसलमान को टारगेट करना, ये तमाम चीज़ें न्यूज़ चैनल की रहती हैं। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। इसी तरह के तमाम इंटरव्यूज़ के लिए आप AR News India को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।